में कह रहा है after ovulation the collapse ovarian follicle shrinks and become filled with cell to form. अब बेटा इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा कॉर्पस ल्यूटियम। क्यों बेटा? हमें पता है बेटा जैसे ही ग्रेफियन फॉलिकल बनता है, क्या बनता है? ग्रेफियन फॉलिकल। ये ग्रेफियन फॉलिकल रप्चर होता है, रप्चर होता है। अच्छा, किस हार्मोन थ्रू रप्चर होता है? तो एलएच के थ्रू। इसी चीज को तो ओव्यूलेशन बोलते हैं। और इससे दो चीजें बनती है रप्चर होने के बाद, एक तो एक बनता है बेटा जो कि कहाँ चला जाएगा? फेलोपियन ट्यूब में चला जाएगा। दूसरा जो बनता है बेटा वो बनता है कॉर्पस ल्यूटियम। ठीक है, तो बचे हुए जो सेल्स होते हैं ग्रेन्युलोसा के या थीका सेल से, यही दोनों सेल मिलकर क्या बनाते हैं? कॉर्पस ल्यूटियम। इसलिए हमारा आंसर कॉर्पस ल्यूटियम गया है।